असलाम वोलेकों मेरे परदेशी भायों क्या आप लोग अभी भाग कर किसी कंपनी में ट्रांसफर ले सकते हैं क्योंकि गुवर्मेंट के तरफ से जो ओफर निकाला गया है और साथ दिन का टैम गया गया यानि दो महिने का टैम दिया गया है कुछ दिन चला गया है कावी लोग का फर्माई से क्या हम अभी अपना कंपनी ट्रांसफर ले सकते हैं यानि किसी और कंपनी में जा सकते हैं क्योंकि यह ओफर हुरूप वालों के लिए तो क्या भी हम भागेंगे तो हमारा कंपनी हमारे उपर हुरूप डाल देगा उसके बाद हम जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं इसके बारे में फूल डिटेल्स बताने वाला हूँ उसके बाद यहीं बताने वाला हूँ अगर आप लोग साओधी आरब में रहकर अपने आईडी पे किसी को सीम दिलाते हैं उन लोगों के लिए भी एक बहुत बड़ा नोटिस दिया गया है और अपने अफसर आईडी के जरीए किसी को लोगिन करवाते हैं यानि किसी और के सीम पे अपना अफसर रेइस्टर करवाते हैं उन लोगों के लिए एक छोटा सा नोटिस है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं कर देजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब न सारुखान का फोटो भी दिखाया गया वीडियो के तौर पे तो आप देख सकते हैं सारुखान किस तरह से अपना फोटो पोस्ट किये हैं सारुखान मुंबई में हैं जनमनत के पास अपने घर में यानि कुछ दिन पहले में वीडियो बना कर दिखाया था सारुखान के घर प्रड़ के बारे में लेकिन उनका जनम दिन आया तो उस दिन सारोख खान अपने घर पे आके लोग के साथ मिले और हाई हेलो किये उसके बाद पुरिज खलीफा बेभी उनका फोटो और उसका गाना दिखाया गया तो यह होता है असली किंग उसके बाद हम बात करना तो अंजान लोग को न दिलाए और जो लोग भी इस तरह का कारवार करते हैं करना बंद करते हैं नहीं तो साथ लोग को गिरफतार किया गया है आप भी फंस सकते हैं उसके बाद अपने सीम पे किसी का आपसर ID एक्टिवेट न करें अगर वो खास आत्मी है तभी करें किसी ग अपने तवकलना से उसको एक्टिवेट कर देते तो वहां पर यह वार्निंग आता था कि जो भी इंसान अगर गलत करेगा आप भी फंस सकते क्योंकि यह जीमदारी आप क्यों पर जाता है तो आप ऐसे इंसान को एक्टिवेट करें जो आपका खास हो तो फाइनलिल हम बात देंसिल हो जाएगा तो आप इस तरह का गलती न करें काफी लोग मुझे मेसेज कर रहे हैं कमेंट करके पूछ रहे हैं कि भाई इस तरह का का हम कर सकते हैं क्योंकि ओफर है तो फाइदा उठाना है तो मैं आपको बताना चमगा यह नए हरूब वालों के लिए नहीं अगर फाइदे के लिए काम किया है ओफर दिया है कि जो लोग भी इस तरह से भाकर काम करते हैं यह तो चुरा चुपाय काम करते हैं तो कमपनी में ट्रांसफर ले ले ताकि जो भी उनके उपर फाइन आएगा एकामा का फाइन है वाइलेशन है तो उन कमपनी की जरिए उनके पा बागेंगे और बाद में आपके उपर हुरूब लगेगा फिर आप जाकर ट्रांसफर लेंगे तो ऐसा मेरे बाइब बिल्कुल नहीं है तो जो लोग पुराने हैं जिल लोग के उपर पहले से हुरूब लग चुका है वो लोग इस ओफर से फैदा उठा सकते हैं और किसी भी कंपनी में ट्रांसफर ले सकते हैं या उम्मिद करता हूँ कि आपके जनकारी अच्छला के इस बीपर लाइक शेर जरूर कीज़ेगा ताकि जो लोग भी इस तरह गलती करने के बारे में सोच रहे हैं या करना चाहते हैं ना करें